आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दिवाली स्पेशल चार तरह की बहुत ही मज़ेदार मिठाई। मार्केट की मिठाई भी इसके आगे बिल्कुल फीकी और बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले बनाते हैं मैदे की बर्फ़ी।
चलिए इसे बनाने के लिए सबसे पहले गैस चालू कर कर गैस पे कढ़ाई रखेंगे। इसके अंदर डाल देंगे एक कप देसी घी। तो फ्रेंड्स, इसके मेज़रमेंट के लिए घर की कोई भी कटोरी या कप सेट कर लीजिए और सभी चीज़ों का मेज़रमेंट आप उसी से कीजिए। चलिए अब हम इसमें डाल देंगे मैदा। तो मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ डेढ़ कप मैदा। ये दोनों चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लेंगे और अब हम इसे भूनेंगे। तो गैस का फ्लेम बिल्कुल लो रखना है और धीमी धीमी आंच पर मैदे की भुनाई हमें बढ़िया से करना है। ये जो मिठाई है बहुत ही कम सामान से बनकर तैयार हो जाती है और साथ ही लंबे समय तक आप इसे स्टोर कर कर रख सकते हो। बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है क्योंकि हमने इसमें मावा या दूध वगैरह ऐसी कोई भी चीज़ नहीं डाली है। तो मैदे की भुनाई हमें जब तक करना है जब तक मैदा जो बढ़िया से भून नहीं जाता कि मैदा आपका यहाँ पर भुनना शुरू हो चुका है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ना किस तरह से जालीदार मैदा यहाँ पर दिख रहा है। लेकिन कुछ समय हमें इसे और भूनना है। लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि मीडियम या हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी नहीं भूने, नहीं तो जो इसका कलर है ना एकदम से डार्क हो जाएगा और मैदे की बर्फ़ी दिखने में इतनी बढ़िया नहीं लगेगी। साथ ही मैदे में जला हुआ टेस्ट भी आएगा, इसलिए बिल्कुल लो फ्लेम पे ही आप इसे भुनें। तो अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो मैदा है बढ़िया से भून चुका है, इसकी जो कंसिस्टेंसी है बिल्कुल पतली सी हो चुकी है, यानी मैदे ने घी भी छोड़ दिया है। तो इसे भूनने में मुझे लगभग तीस मिनट का समय लगा है और आप देख सकते हो ना इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ऑफ करने के बाद भी हम इसे कुछ देर के लिए चलाएंगे क्योंकि कढ़ाई काफ़ी गर्म है ना, मैदा नीचे चिपक सकता है। तो चलिए इसे साइड में रख देते हैं और इसके लिए बना लेते हैं चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ डेढ़ कप चीनी। डेढ़ कप हमने मैदा लिया था तो इसके लिए हमें डेढ़ कप चीनी की ज़रूरत होगी। साथ ही हम इसमें डालेंगे पौन कप पानी, यानी चीनी का आधा हमें यहाँ पर पानी डालना है। तो एक कप से थोड़ा ही कम मैंने यहाँ पर पानी का यूज़ किया है। अब हम लगातार चलाते हुए चीनी को पानी में बढ़िया से घोल लेंगे। तो यहाँ पर देखिए चीनी पानी में अच्छे से घुल चुकी है और चाशनी में बॉईल भी आ गया है। जब चाशनी में बॉईल आ जाए इसके बाद हम इसे चेक कर लेंगे। तो हमें यहाँ पर एक तार की चाशनी बनाना है, एक बड़ा सा तार इसमें बनना चाहिए, आप देख सकते हो। मतलब इस बर्फ़ी को सेट करने के लिए चाशनी बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ऑफ करने के बाद सारी चाशनी को डाल देंगे मैदे के अंदर। तो फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम बिल्कुल ऑफ है, गैस हमें यहाँ पर चालू करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए अब इन दोनों चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो जैसा कि फ्रेंड्स हमने मावा या दूध वगैरह यहाँ पर कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं डाली है, तो इसके लिए हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं आधा कप मिल्क पाउडर। अगर हम यहाँ पर आधा कप मिल्क पाउडर डाल देंगे तो जो हमारी मिठाई है ना बहुत ही टेस्टी बनेगी, साथ ही जो इसका कलर है ना वो भी एकदम से वाइट रहेगा।
तो मिल्क पाउडर को डालने के बाद हम लगातार चलाएँगे और तब तक चलाएँगे जब तक जो ये मिल्क पाउडर है बढ़िया से घुल नहीं जाता। तो जैसे जैसे हम इसे घोटेंगे ना, हमारी मिठाई उतनी ही सफ़ेद और उतनी ही खस्ता बनेगी। तो इस स्टेप को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करें, इसे लगातार आप कुछ देर के लिए ज़रूर से फेंटें। तो जैसे जैसे आप इसे फेंटते जाओगे, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी गाढ़ी भी होने लगेगी और आप देखोगे कि इसका कलर भी एकदम से वाइट लगने लगा है। तो बस कुछ देर के लिए हम इसे और चलाएँगे। तो अगर आप इसमें कोई एसेंस वगैरह डालना चाहो तो इस समय डाल सकते हो, जैसे केवड़ा एसेंस है, रोज़ एसेंस है। तो अब आप देख सकते हो फ्रेंड्स क्या रिबिन जैसी कंसिस्टेंसी लग रही है, यानी बिल्कुल परफेक्ट है। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं आधी चम्मच इलायची पाउडर। तो बनाना बहुत ही आसान है, बस कुछ छोटी छोटी बातें हैं जिसका आपको ध्यान रखना होगा। तो इसे मैंने लगभग पाँच से सात मिनट के लिए फेंटा है। अब आप देख सकते हो ना, ये बिल्कुल परफेक्ट है। बर्फ़ी सेट करने के लिए जब इस तरह से बिल्कुल रिबिन वाली इसकी कंसिस्टेंसी रहे, तब आप समझिए कि हमारी जो मिठाई है बढ़िया से सेट होगी। तो इसे सेट करने के लिए इस तरह से मैंने एक ट्रे ली है, इसे घी लगा के मैंने थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है। अगर आपके पास ये नहीं है तो कोई भी थाली वगैरह ले सकते हो। तो थोड़ा सा घी लगाकर उसे ग्रीस कर लीजिए ताकि जब हम ये मिठाई निकालें तो आसानी से निकाल सकें। यहाँ पर देखिए अब इसे चारों तरफ़ हम बढ़िया से फैला देते हैं। तो इसे चेक करने के लिए आप अपने हाथों में थोड़ा सा मिश्रण लीजिए और उसकी गोली बनाकर भी देख सकते हो। अगर परफेक्ट गोली बन रही है यानी ये मिठाई सेट करने के लिए बिल्कुल तैयार है। तो अब मैंने यहाँ पर एक चम्मच ली है और चम्मच की उल्टी साइड पे मैंने थोड़ा सा घी लगा लिया है ताकि इस मिठाई को हम बढ़िया से सेट कर सकें। ये देखिए इस तो अब मैं इसके ऊपर डाल देती हूँ पिस्ता की कतरन, इससे लुकिंग बहुत ही अच्छी आएगी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर काजू बादाम को भी बारीक काट कर डाल सकते हो या फिर आप यहाँ पर चांदी का वरक भी लगा सकते हो, जैसे हलवाई लोग लगाते हैं ना। चलिए अभी इसे छोड़ देते हैं लगभग आधे घंटे के लिए। आधे घंटे में हमारी मिठाई बढ़िया से सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, कुछ ही देर में हमारी मिठाई बढ़िया से सेट हो चुकी है और लग रही है ना बिल्कुल हलवाई वाली बर्फ़ी की तरह। इसे देखकर तो कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता है कि इसमें मावा नहीं डला है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट और काटने से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितने अच्छे से ये सेट हुई है। तो बहुत ही कम सामान का यूज़ कर कर हमने इस मिठाई को बनाया है। आप ट्राई कर कर ज़रूर से देखिए। और ये जैसे भी पीस आप रखना चाहो रख सकते हो। इतनी अच्छी हमारे यहाँ पर ये मिठाई दिख रही है। छोटी सी सिंपल सी रेसिपी आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। जी फ्रेंड्स, मैदे की स्वादिष्ट बर्फ़ी बनकर बिल्कुल तैयार है।
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ केसर कतली की रेसिपी। इसे बनाने के लिए गैस चालू कर कर गैस पे एक पैन रखेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे मूंगफली। यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप मूंगफली का दाना। ये जो मिठाई है हम मूंगफली से बनाने वाले हैं। अब गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर कर हम यहाँ पर मूंगफली को भून लेंगे। मूंगफली को बिल्कुल धीमी आंच पर भूनें क्योंकि मूंगफली का कलर हमें यहाँ पर बिल्कुल भी डार्क नहीं करना है। बस इसका जो छिलका है वो निकलने लग जाए तब तक ही हम यहाँ पर मूंगफली को भूनेंगे।
तो कुछ ही देर में आप देख सकते हो फ्रेंड्स, मूंगफली यहाँ पर थोड़ी सी भून चुकी है, हल्का सा इसका कलर चेंज हुआ है। लेकिन एक बार आप इस दाने का छिलका निकाल कर देख लीजिए, अगर छिलका आसानी से निकल रहा है तो समझे मूंगफली यहाँ पर बढ़िया से भून चुकी है। यानी कि जो ये मूंगफली के दाने हैं बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए, साथ ही जो इसका कलर है ना ये भी हमें बिल्कुल वाइट सा ही चाहिए। यहाँ पर देखिए दाने में से छिलका बढ़िया से निकल रहा है, यानी बढ़िया से मूंगफली भून चुकी है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और ऑफ करने के बाद इसे निकाल देते हैं, किसी थाली वगैरह में निकाल दीजिए ताकि बढ़िया से ठंडे हो जाएं। तो जब भी आपके पास समय हो आप मूंगफली को पहले से भी भून कर और छिलका निकाल कर रख सकते हो, तो आपका काम और भी आसान हो जाएगा। यहाँ पर देखिए मूंगफली को मैंने बढ़िया से साफ़ कर लिया है, इसके सारे छिलके मैंने अलग कर लिए हैं और आप देख सकते हो ना मूंगफली का दाना जो है कितना वाइट है। बस इससे जो हमारी मिठाई है ना ये भी बहुत ही बढ़िया बनने वाली है। चलिए अब हम यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लेते हैं और जार में ये दाने डाल देंगे और इन्हें पीसेंगे। तो जो मिक्सी का जार है ना मैंने यहाँ पर छोटा वाला लिया है, तो मैं इसे दो बार में पीसूंगी। एक साथ बहुत ज़्यादा दाने नहीं डालें, जितने आप आसानी से पीस सके बस उतना ही डालें। अगर जार को हम बहुत ज़्यादा भर देंगे ना तो दाने ठीक से पीस भी नहीं पाएंगे, साथ ही जो नीचे के दाने होते हैं ना उसमें तेल भी निकलने लगता है। हमसे फाइन पाउडर हमें इसका बनाना है, तो यहाँ पर चेक कर लेते हैं। आप देख सकते हो फ्रेंड्स बढ़िया से दाने यहाँ पर पीस चुके हैं और साथ ही जो है दाने नीचे जार में चिपके भी नहीं हैं। तो लगता है कि दाने अच्छे से नहीं पीसे हैं तो फिर आप दाने को एक बार छान ज़रूर से लीजिए, लेकिन मुझे ज़रूरत नहीं लग रही है। तो यहाँ पर देखिए दूसरे बार के भी मैंने बढ़िया से पीस लिए हैं। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं मिल्क पाउडर। तो मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधा कप मिल्क पाउडर। जैसा कि हम यहाँ पर मावा नहीं डाल रहे हैं, दूध नहीं डाल रहे हैं, कोई कंडेंस मिल्क वगैरह का भी यूज़ नहीं कर रहे हैं, तो इसकी टेस्ट को बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर आधा कप मिल्क पाउडर डाल देंगे। इससे बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आएगा। साथ ही जो मिठाई है ना ये भी बढ़िया से सेट होगी। मैंने यहाँ पर बढ़िया से मिक्स कर लिया है। चलिए आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो गैस चालू कर कर गैस पे मैंने एक पैन रखा है, इसके अंदर हम डालेंगे चीनी। तो चीनी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ डेढ़ कप, यानी जितना मैंने मूंगफली का दाना लिया है उतना ही मैं यहाँ पर चीनी डाल रही हूँ। और इसी के साथ एक कप हम इसमें डाल देंगे पानी। तो अभी हम यहाँ पर इसके लिए चाशनी बनाकर तैयार कर रहे हैं। तो पहले चीनी को पानी में बढ़िया से घोल लेते हैं। तो पहले इस समय हम डाल देते हैं कुछ धागे केसर के, ताकि इसमें बढ़िया सी खुशबू आए, क्योंकि हम यहाँ पर केसर कतली बना रहे हैं ना, तो केसर की खुशबू तो इसमें ज़रूरी है। तो इस समय डाल देंगे ना तो चाशनी के साथ ये भी बढ़िया से घुल जाएगी और केसर अपना कलर भी छोड़ देगी, साथ ही इसकी खुशबू भी जो है बहुत ही बढ़िया से आएगी। अब हम इसे कुछ देर के लिए पका लेंगे और उसके बाद हम इसे चेक करेंगे। तो इस समय जो है चाशनी में मुझे कलर थोड़ा सा कम लग रहा है, तो इस समय मैं डाल देती हूँ एक से दो पिंच येलो फूड कलर। बिल्कुल आपके ऊपर है, आप नहीं डालना चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हो। लेकिन जो आपने देखी होगी ना केसर कतली जो होती है थोड़े से पीले कलर की होती है, तो बस मार्केट जैसा लुक लाने के लिए ही मैंने यहाँ पर थोड़े से फूड कलर का यूज़ किया है। अब आप देख सकते हो चाशनी में यहाँ पर बढ़िया से बॉयल आ चुका है। तो एक बार हम चाशनी को चेक भी कर लेते हैं और चेक करते समय गैस का फ्लेम आप बिल्कुल धीमा कर दीजिए। तो चाशनी जो है हमें यहाँ पर एक तार के बनाकर तैयार करना है। आप देख सकते हो इसमें बढ़िया से तार आ रहा है, यानी जो चाशनी है पूरी तरह से परफेक्ट है। बस इसी तरह से हमें चाहिए।
अब इस स्टेज पर हम डाल देते हैं ये पिसी हुई मूंगफली और मिल्क पाउडर जो हमने मिक्स कर कर रखा हुआ था ना। अब इसे भी हम लगातार चलाते हुए इसमें बढ़िया से मिक्स कर लेंगे। तो इस समय आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर दीजिए। हाई फ्लेम पे अभी आप इसे नहीं पकाएं, सारे लम्स ख़त्म हो जाए। इसके बाद गैस का फ्लेम आप मीडियम टू हाई कर सकते हो, लेकिन डालते समय गैस का फ्लेम बिल्कुल लो करना है। तो अगर आपने भी अभी तक आने वाले त्यौहार के लिए कोई तैयारी नहीं की है तो इस रेसिपी को आप फटाफट बना सकते हो। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से मैं इसे पका रही हूँ। तो अभी कुछ देर हम इसे और पकाएंगे। जब तक पकाएंगे जब तक ये थोड़े से किनारे नहीं छोड़ने लग जाता और हल्का सा ये गाढ़ा नहीं हो जाता। इसमें डाल देते हैं दो छोटी चम्मच देसी घी। तो बस इस मिठाई में घी इतना ही लगेगा। इस समय घी डालने से क्या होता है कि जो हमारी केसर कतली है ना, एकदम नरम मुलायम बनती है। घी को भी हम इसमें बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो इस समय गैस का फ्लेम मैंने मीडियम किया हुआ है ताकि जो ये मिक्स है ना फटाफट से थोड़ा सा गाढ़ा हो जाए। तो अब यहाँ पर देखिए आप, इसकी जो कंसिस्टेंसी है मुझे बिल्कुल परफेक्ट लग रही है। तो अगर आपको ऐसा समझ नहीं आता है तो थोड़ा सा मिश्रण आप किसी प्लेट में गिराकर उसकी गोली जैसी बनाकर देखिए, परफेक्ट गोली बन रही है। तो ये मिश्रण बहुत ही अच्छे से पक चुका है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे निकाल देते हैं किसी थाली में। तो थाली को मैंने पहले से ही थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लिया था ताकि ये चिपके नहीं। और अभी हमें इसे ठंडा करना होगा, तो इस तरह से चलाते हुए ही इसे ठंडा करेंगे। आप इसे चलाना छोड़े नहीं, अगर आप छोड़ दोगे ना तो इसके ऊपर चाशनी की परत बन जाएगी और फिर हम इसे अच्छे से सेट नहीं कर पाएंगे। तो जैसे जैसे आप इसे चलाओगे ना थोड़ा ठंडा होने लगेगा और ठंडा होने के बाद ये अपने आप ही गाढ़ा होने लगेगा। तो अभी आप देख सकते हो कि ये सिमट कर पूरा इकट्ठा होने लगा है, यानी डो जैसा बनने लगा है। तो अपने हाथों को थोड़ा सा घी लगाकर चिकना कर लीजिए और हाथों पर इस तरह से उठाकर अब हम इसे बेलेंगे। तो बेलने के लिए मैं यहाँ पर पॉलीथीन शीट का यूज़ कर रही हूँ। इसके ऊपर मैंने घी लगाकर थोड़ा सा इसे भी ग्रीस कर लिया है और थोड़ी सी मोटी रोटी जैसा बेलेंगे, जिस तरह से कतली होती है ना, बस वही साइज़ हमें इसकी रखना है। तो जैसा कि मैं इसे पॉलीथीन पर बेल रही हूँ, आप चाहें तो बटर पेपर का भी यूज़ कर सकते हो इसे बेलने के लिए। तो बस बिल्कुल परफेक्ट है, एक मोटी रोटी मैंने इसकी बना ली है। चलिए पॉलीथीन शीट को हटा देते हैं। पॉलीथीन को मैंने वैसे ही घी लगा के ग्रीस किया हुआ था ना, तो बिल्कुल भी नहीं चिपकी है। और अब हम क्या करते हैं, इसके ऊपर थोड़ी सी पिस्ते की कतरन डालकर इसे भी एक बार हल्का सा चला लेते हैं ताकि ये भी चिपक जाए। और अब हम इसे कट करेंगे। तो पहले जो आसपास के एक्स्ट्रा किनारे हैं मैं इसे हटा देती हूँ। वैसे जब आप इसे बेलें ना तो इस तरह से बेलें कि जो आपके किनारे हैं आपको निकालने की ज़रूरत नहीं हो। तो मैंने तो इसे थोड़ा गोल बेल लिया था, इसलिए एक्स्ट्रा किनारे मेरे ज़्यादा ही निकली हैं। और अब हम इसे कट करेंगे। तो बिल्कुल मैं इसके छोटे छोटे पीस रख रही हूँ, जिस तरह से हलवाई वाली काजू कतली होती है ना, बस इसी तरह से। तो आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स, कितनी आसानी से कट रही है और बिल्कुल भी चाकू पे नहीं लगी है, ना टूट रही है। कि क्या बढ़िया से पीस इसके निकले हैं, इसे देखकर कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकता है कि इस मिठाई को आपने घर पर बनाया है और वो भी इतने सस्ते दामों पर।
तो आज की छोटी सी आसान सी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताना और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में मेरी इस रेसिपी को ज़रूर से शेयर कीजिए।
चलिए अब हम बनाते हैं हमारी एक और बहुत ही आसान सी मिठाई।
सबसे पहले हम यहाँ पर एक मिक्सी का जार ले लेंगे और इसके अंदर डालेंगे आधा कप चीनी। अब चीनी को हमें यहाँ पर बढ़िया से पीसना होगा, लेकिन पीसने से पहले हम इसमें डाल देते हैं दो हरी इलायची, ताकि चीनी के साथ ये भी बढ़िया से पीस जाएँ। और चीनी हमें यहाँ पर बिल्कुल फाइन पीसना है, यानी चीनी का बिल्कुल फाइन पाउडर हमें यहाँ पर तैयार करना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से चीनी को मैंने पीस लिया है। तो फ्रेंड्स, अगर आपके पास पीसी हुई चीनी रखी हो तो उसका यूज़ नहीं करें। आप पहले चीनी को नापिए और फिर मिक्सी जार में डालकर उसका पाउडर बनाइए तो बिल्कुल परफेक्ट मेजरमेंट रहेगा। चलिए इसे साइड में रख देते हैं। अब मिक्सिंग बाउल में मैंने डाला है वन फोर्थ कप देसी घी। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं पीसी हुई चीनी। लेकिन पीसी हुई चीनी हम ऐसे नहीं डालेंगे, इसे भी हम एक बार छान कर डालेंगे। बहुत ही आसान सी मिठाई है, बस इस बात का ध्यान रखिए कि इन सभी चीज़ों का जो नाप है आप एक ही बर्तन से लीजिए। अगर आप कटोरी से ले रहे हैं तो सारी चीज़ें आप कटोरी से ही लीजिए। दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो अभी आपको थोड़ा ड्राई सा लग रहा है, लेकिन आप जैसे जैसे इसे मिक्स करते जाएंगे ना, हल्का सा ये लिक्विड फॉर्म में आ जाएगा। कुछ देर आप इसे इसी तरह से फेंटिए, जैसे जैसे आप फेंटेंगे आप देखेंगे बिल्कुल क्रीम के फॉर्म में आने लगा है। इस स्टेप को आप बिल्कुल भी स्किप नहीं करें, ये स्टेप ज़रूर से फॉलो कीजिए। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, बस इसी तरह से हमें चाहिए। चलिए अभी इसे हम रख देते हैं साइड में और आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो अब मैंने यहाँ पर ली है एक कप सिकी हुई चना दाल, यानी जो रोस्टेड चना दाल आती है ना, उसका हमें यहाँ पर यूज़ करना है इस मिठाई। तो इसे दाल डाल देती हूँ मैं इसी मिक्सी जार में और जार का ढक्कन लगाकर हम इसे पीस लेंगे। तो इसे भी बिल्कुल हमें महीन पीसना है, कोई भी बड़े पीस नहीं रहे, इस बात का ध्यान रखिए। तो यहाँ पर देखिए दाल को भी मैंने बढ़िया से पीस लिया है। फूल के ऊपर हम एक छलनी रख देते हैं और इसके अंदर हम ये सारा सिका हुआ चने का पाउडर डाल देंगे और एक बार इसे भी छान लेंगे ताकि इसमें भी कोई दाल या मोटे पीस रह गए हों तो वो निकल जाएं। तो आज जो ये मिठाई है बहुत ही फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए बढ़िया से हमने इसे छान लिया है। तो अब हम इसके अंदर डाल देते हैं दो चम्मच मिल्क पाउडर। वैसे नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, लेकिन हम यहाँ पर मावा, मलाई, दूध, कंडेंस मिल्क वगैरह कुछ भी नहीं डाल रहे हैं। तो केवल दो चम्मच मिल्क पाउडर डालने से इसमें बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आएगा। तो मिल्क पाउडर को भी मैंने एक बार यहाँ पर बढ़िया से छान लिया है। अब हम क्या करेंगे, इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। तो मिक्स करने के लिए आप अपने हाथों का ही यूज़ कीजिए, चम्मच वगैरह से इसे मिक्स नहीं कीजिए, क्योंकि हाथों से मिक्स करेंगे तो बहुत ही बढ़िया से मिक्स हो जाएगा, क्योंकि हाथों में थोड़ी गर्मी होती है ना, और जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएंगे यानी मसलते जाएंगे ये डो के फॉर्म में आने लगेगा। ये इस तरह से है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ काजू। काजू को मैंने कूट कर यूज़ किया है और बिल्कुल बारीक काजू को कूटिए, कोई भी बड़े पीस काजू में नहीं रहना चाहिए। आप चाहें तो वैसे बादाम भी डाल सकते हो, लेकिन बिल्कुल बारीक ही यूज़ कीजिए आप यहाँ पर। तो इसे भी मैं अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ।
तो आप देखेंगे जैसे जैसे आप इसे मिक्स करते जाएँगे, इस तरह से ये बंधने लगेगा। और अब हम इसमें डाल देते हैं केसर वाला दूध बढ़िया से कलर के लिए। और जो इसके केसर के धागे हैं ना, हम मिठाई के ऊपर यूज़ करेंगे तो इसे नहीं डाल रहे हैं, केवल इसका दूध ही हम यहाँ पर डालेंगे। बढ़िया सी खुशबू आती है और कलर भी बहुत ही बढ़िया से हो जाता है। तो चलिए इसे भी अच्छे से मिक्स कर देते हैं। तो फ्रेंड्स, मिक्स करते हुए आप देखेंगे यहाँ पर इस तरह से ये होने लगा है, लेकिन मुझे अभी भी ये बिल्कुल परफेक्ट नहीं लग रहा है। तो मैं इसमें डाल देती हूँ एक छोटी चम्मच गर्म घी। अगर आप यहाँ पर गर्म घी नहीं डालना चाहें तो मलाई का यूज़ कर सकते हो। आप यहाँ पर दो चम्मच मलाई भी डाल सकते हो। मलाई से भी ये बिल्कुल बंधने जैसा हो जाएगा, जो हमारी मिठाई है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। या फिर आप चाहें तो एक छोटी चम्मच यहाँ पर गर्म दूध का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल परफेक्ट है। जब इस तरह से ये हाथों में सिमटने लग जाए तो समझिए बिल्कुल परफेक्ट है ये मिठाई जमाने के लिए। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इस तरह से एक कंटेनर ले लेते हैं। इसी में मैं यहाँ पर मिठाई को सेट कर रही हूँ, जिसमें मठरी वगैरह आती है ना इस डिब्बे में, वो डिब्बा मैंने यहाँ पर लिया है। और अब मैं इसके अंदर लगा देती हूँ बटर पेपर, ताकि जब हम मिठाई निकालें तो आसानी से निकल जाए। और इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा देते हैं। तो अगर आपके पास इस तरह का कोई बॉक्स नहीं हो तो आप किसी प्लेट में या ट्रे में भी इसे सेट कर सकते हो। चलिए अब जितना भी मिश्रण हमने बना के रखा हुआ था ना, वो डाल देते हैं इसके अंदर और हाथों से हम इसे बढ़िया से सेट करेंगे। तो इस बात का ध्यान रखना है कि अच्छे से दबाते हुए हमें इसे सेट करना है, कहीं से भी इसमें जगह नहीं रहना चाहिए। तो अगर आप चाहें तो किसी स्पेचुला से या फिर इस तरह से कटोरी से भी इसे दबाकर बढ़िया से सेट कर सकते हो। तो चलिए यहाँ पर देखिए मिठाई हमारी बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसे रख देते हैं पाँच मिनट के लिए फ्रिज में। पाँच मिनट से ज़्यादा नहीं रखना है, पाँच मिनट में जो मिठाई है बढ़िया से सेट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए पाँच मिनट का समय हो चुका है, हमारी मिठाई बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो बस इस तरह से थोड़ा सा टैप करेंगे और इसे बाहर निकालेंगे। तो फ्रेंड्स ये जो बटर पेपर है आपको दिख रहा होगा ना, थोड़ा सा बॉक्स में खसक गया था, इससे जो हमारी मिठाई है थोड़ी सी टूटी हुई निकलेगी। यानी जो बटर पेपर जहाँ नहीं लगा हुआ था वो इसमें रह गया है। तो आप बटर पेपर बहुत ही अच्छे से सेट कीजिए ताकि जो आपकी मिठाई है ना पूरी बढ़िया से निकले। तो चलिए अब हम क्या करते हैं, इस बटर पेपर को निकाल देते हैं। तो ये देखिए कितने बढ़िया से सेट हुई है हमारी मिठाई। और अब हम इस मिठाई को कट करेंगे। तो अपने मनपसंद शेप में आप इसे कट कर सकते हो, जो भी शेप आपको पसंद हो। आप इसे स्क्वायर शेप देना चाहो तो स्क्वायर शेप में भी आप इसे रख सकते हो। तो ये जो साइड वाला हिस्सा है इसे हटा देती हूँ मैं। तो आपने देखा ना फ्रेंड्स, ये जो मिठाई है कितने फटाफट से बनकर तैयार हो गई है और बिना गैस जलाए हमने इस स्वादिष्ट मिठाई को बनाकर तैयार किया है। और अब हम इसे बीच में से फिर से कट करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कितने बढ़िया से इसके पीस निकले हैं।
तो फ्रेंड्स, अगर आपको आज की वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर से कीजिए। तो बस इसी तरह से हम सारे पीस अलग कर लेंगे। तो यहाँ पर देखिए, इस पीस को मैंने कट कर लिया है। तो अब बारी है इन्हें थोड़ा सा सजाने की। तो ऊपर से मैं यहाँ पर पिस्ता लगा रही हूँ। आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट से मैं इसे सजा सकते हो। और इसके ऊपर हम थोड़ी सी केसर के धागे भी लगा देंगे, जो केसर के धागे हमने बचा कर रखे हुए थे ना। तो लग रही है ना फ्रेंड्स, बाजार जैसी बिल्कुल महँगी मिठाई।
चलिए अब बनाते हैं बिना मावे से खोपरा पाक।
इसे बनाने के लिए गैस चालू कर कर गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और इसके अंदर डाल देंगे दो छोटे चम्मच घी।
और अब हम इसमें डाल देते हैं तीन कप नारियल का बूरा। तो बस लो फ्लेम पे चलाते हुए नारियल के बूरे को हमें यहाँ पर बढ़िया से भूनना है, ताकि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और नारियल में से बढ़िया से खुशबू आ जाए। तो यहाँ पर देखिए नारियल बढ़िया से मैंने भून लिया है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और अब हम इसे निकाल देंगे किसी बर्तन में। आगे की प्रोसेस देख लेते हैं। तो इसी कढ़ाई में मैं डाल देती हूँ दूध। तो दूध मैं यहाँ पर ले रही हूँ डेढ़ कप, यानी जितना हमने नारियल का बूरा लिया है ना उसका आधा हमें यहाँ पर दूध यूज़ करना है। दूध कैसा भी ले सकते हैं, कच्चा ले लीजिए, गर्म ले लीजिए, बॉईल ले लीजिए, क्योंकि हमें यहाँ पर एक बार दूध को फिर से गर्म करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हो दूध में एक बॉईल आ चुका है। बस इससे ज़्यादा दूध अभी हम नहीं पकाएंगे। गैस को मैंने बिल्कुल लो कर दिया है और अब हम इस इसमें डाल देंगे ये नारियल का बूरा जो हमने भून कर रखा हुआ था ना। तो नारियल का बूरा भूनने से इसमें से खुशबू भी बढ़िया से आने लगती है। तो बस लो फ्लेम पर दूध को हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे। तो दूध हमें यहाँ पर बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, इस बात का ध्यान रखिए। अगर आप दूध को यहाँ पर बहुत ज़्यादा बॉईल कर लेंगे तो जो इसकी क्वांटिटी होगी ना वो कम हो जाएगी। तो बस एक बॉईल आ जाए, इसके बाद आप नारियल का बूरा डाल दीजिए और इस तरह से लगातार चलाते हुए यहाँ पर दूध और नारियल को अच्छे से मिक्स कीजिए। इतने फटाफट से बनने वाली मिठाई है फ्रेंड्स, और मार्केट से भी आपको ज़्यादा कुछ नहीं लाना होगा, क्योंकि जो त्यौहार का समय होता है ना उस समय पर जो मावा होता है बहुत ही मिलावटी आता है। तो बिना मावे से ही हम ये स्वादिष्ट बर्फ़ी बनाकर तैयार करने वाले हैं। चलिए जब दूध और नारियल बढ़िया से मिक्स हो जाए, इसके बाद हम इसमें डाल देंगे चीनी। तो जैसा कि चीनी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पौन कप, यानी एक कप से मैंने यहाँ पर थोड़ी सी कम ही चीनी का यूज़ किया है। लेकिन अगर आप यहाँ पर ज़्यादा मीठा पसंद करते हो तो पूरी आप यहाँ पर एक कप चीनी भी डाल सकते हो। लेकिन चीनी इसमें थोड़ी कम रहती है ना, तो नारियल का जो टेस्ट है ना बहुत ही बढ़िया से आता है। अब चीनी को भी हम यहाँ पर बढ़िया से मिक्स कर देंगे। जैसे ही आप इसमें चीनी डालोगे ना, थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म में आने लगेगा, क्योंकि चीनी जो है अपना पानी छोड़ने लगेगी। लेकिन कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे ताकि चीनी जो है ये भी बढ़िया से पक जाए। यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो चुकी है। साथ ही हमने यहाँ पर चीनी को भी बढ़िया से पका लिया है। तो चीनी के बिल्कुल भी दाने यहाँ नहीं रहना चाहिए और चीनी मिक्स होने के बाद भी आप इसे कुछ देर चलाते हुए ही पकाएं। ये सारे जो प्रोसेस है बिल्कुल लो फ्लेम पे ही हमें करना है। इस मिठाई को टेस्ट बढ़ाने के लिए हम यहाँ पर डाल देंगे मिल्क पाउडर। इससे जो हमारी मिठाई है ना बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो मिल्क पाउडर मैंने यहाँ पर लिया है आधा कप। कोई से भी ब्रांड का मिल्क पाउडर आप यूज़ कर सकते हो, जो भी आपके पास हो। और मिल्क पाउडर को पहले हम यहाँ पर थोड़ा सा डालेंगे और डालने के बाद इसे बढ़िया से मिक्स कर लेंगे।
ताकि इसमें किसी तरह के कोई लम्स ना रहे। तो थोड़ा बचा हुआ है, ये भी हम इसमें डाल देंगे और इसे भी अच्छे से मिक्स करेंगे। तो, तो जब तक ये मिक्स हो रहा है आप फटाफट से मुझे कमेंट कर कर बताइए कि आप मेरी ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हो, यानी आप मुझसे कहाँ से जुड़े हुए हो। आप सभी मुझे कमेंट करते हैं तो मुझे बहुत ही खुशी होती है कि मेरी ये रेसिपी आप तक पहुँच पा रही है। तो अब आप चाहो तो यहाँ पर इलायची पाउडर या कोई एसेंस वगैरह डाल सकते हो, लेकिन मैं इसे प्लेन ही रख रही हूँ क्योंकि नारियल का अपना एक अलग ही टेस्ट होता है। चलिए गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं। अब मैंने यहाँ पर ट्रे को पहले से ही घी लगाकर ग्रीस किया हुआ था, तो बस सारा मिश्रण डाल देते हैं इसी ट्रे के अंदर और इसे बढ़िया से हम सेट कर लेंगे। तो बस इस तरह से दबाते हुए सेट कीजिए। आप कोई भी कटोरी वगैरह ले लीजिए, आप चाहें तो कटोरी की उल्टी साइड पे थोड़ा सा घी लगा लीजिए ताकि इसे सेट करने में आसानी रहे। देखिए साइड के किनारों पर भी मैं इसे बढ़िया से सेट कर लेती हूँ। और अब मैं इसके ऊपर लगा देती हूँ थोड़ी सी पिस्ते की कतरन। जिस तरह से मार्केट में मिलता है ना खोपरा पाक, पिस्ता और बादाम लगा हुआ, बस उसी तरह से मैं यहाँ पर इसे लगा रही हूँ। और अब हम इसे सेट होने देंगे लगभग आधे से पौन घंटे। बहुत ही फटाफट से मिठाई सेट हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, अभी आधे घंटे का ही समय हुआ है और ये जो मिठाई है ना बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुकी है। तो अब हम इनके पीस कट कर लेते हैं। तो इनके पीस काटने से ही आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि हमारी मिठाई कितनी बढ़िया से सेट हुई है। पीस को निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, क्या बढ़िया हमारा खोपरा पाक निकला है, या फिर आप इसे Nariyal ki barfi भी बोल सकते हो। तो आज की जो हमने मिठाई की रेसिपी शेयर की है उसमें सबसे अच्छी मिठाई आपको कौन सी लगी, प्लीज़ कमेंट कर कर ज़रूर से बताइए। और अगर रेसिपी पसंद आ रही है तो अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली ग्रुप में ज़रूर से शेयर कीजिए।